आज एक की स्टेडी मुझे बनाना है ठीक है डेल का यह मदर बोट के उपर यह देख सकते हो एले 9101 पी है बहुत ही कॉमन फेमस मदर बोट इसमें जो इशू है वो है नौट चार्जिंग का ठीक है और नौट चार्जिंग कैसा है मैं आपको बता देता हूं मैं दिखा नहीं जाता हूं ठीक है क्योंकि आपको मैं बाद में बताता हूं मैं डेल का PSID उसकर लेता हूं 19 वोल्ट बोड आन किया देखो इधर पर यह डिस्पे बन गया ठीक है यह डिस्पे इसका प्रपाली बन गया अभी मदर बोट तो ओन है अभी अगर मैं इधर पर आपको चीक कर आ इसे देखके भाई यह तो easy case है आपको discharge MOSFET short हो गया अभी अगर मैं इधर पर यह चाइना वाला इसका बैटरी है ठीक है लपी पावर का अगर मैं इसे लगाओंगा इधर पर तो क्या होगा मेरा जो DC है वो short circuit protection में चला जाएगा और voltage low होके चितना current मैं सेट करूंगा वो current खीचता रहेगा तो ऐसे देखते अगर ऐसे हम देखते हैं तो हम लोग ज्यादा टाइम 99% टाइम हम लोग जानते डिस्चाज MOSFET से प्रॉब्लम है opposite side है वो बट यह case पे वो condition नहीं है ठीक है मैं अभी इसलिए यह case आपको दिखाना चाहता हूं तो मैंने display आपको दिखा हम कुलिंग फैन इसे ओपेन भी कर सकते हैं कुलिंग फैन का इधर पर ज़्यादा ज़वरत तो नहीं है तो यह हमारा मदरबूर्ड आ गया और इसे मैं थोड़ा side में चलब देख सकते हो यह हमारा मदरबूर्ड है ठीक है तो इधर पर जो इसका condition बना है ठीक है उसका मैं इधर पर आपको थोड़ा सा बता देता हूँ यह case आपको भी मिल सकता है ठीक है तो अगर मैं opposite set घुमाओंगा और थोड़ा सा zooming करूंगा यह area पर इधर पर मैंने पहले काम किया है ठीक है तो पहले technician कोई भाई के पास गया होगा तो इधर पर देख सकते हो ऐसे टाइप का एक MOSFET है यह P है यह भी P है यह हमारा input के लिए है इधर पर इन लगा था ठीक है मैंने remove किया इधर पर सभी removed component है मैं दिखा देता हूँ तो यह इसका इन का था ओके और इधर पर इधर पर यह दो इन चैनल का दो MOSFET है यह जो दो MOSFET आपको दिख रहा है यह आपका charging के लिए है और यह जो दिख रहा है यह आपका किसके लिए discharge के लिए है तो 99% time हमें दिखता है आपका वी इन पास करेगा ठीक है उसके बाद discharge MOSFET short होने पर अगर शॉड हो गया तो पावर चला आता है हमारा बैटरी कनेक्टर पे अभी वह ही हो रहा है बट थू नॉट थू दर डिस्चार्ज MOSFET इकदम परफेक्ट है यह पी चैनल का MOSFET इधर पर लगाया गया है ओके है और इधर पर इसका gate भी ओके है बट जो पावर इंटर कर रहा है हमारा हाईFET से है तो इसमें गुइन के साथ ठीक? तो यह मैं देख लूंगा, यह ग्राउंटके साथ बीप कर रहे है यह भी नहीं यह भी नहीं और एक वीप करेगा तो CLR से यह अ वे इन के साथ बेप कर रहा है ठीक तो यह हमारा high fit, यह हमारा low fit, तो high fit का जो gate है, उधर पे 19 आके परा है, इसके लिए क्या होड़ा है, wind से power पूरा इस से through यह directly coil से connected होगा, coil के through यह plus से connected है, तो पूरा 19 वोल्ट हमारा plus line में आ रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके बज़े से problem आ रहा है, not through the discharging MOSFET, मैं दिखा देता हूँ आपको, तो मैं power connect करता हूँ, perfect consumption है अभी, कोई दिक्कत नहीं, तो मैं इधर से ground कर देता हूँ, मेरा rate probe का needle probe तूट गया, तो अभी दोनों ही black, black है, but actually needle probe ही हमारा, क्या है, plus है, तो इधर पे आप देखो, चीके, अभी हमारा coil पे 19 वोल्ट आ रहा ह है, अभी हमारा battery पे 19 वोल्ड आ रहा है, यह तो नहीं आना चाहिए, तो ज्यादाता लोग क्या जानते है, यह आ रहा है, यह discharge MOSFETS है, ठीक है, but अगर मैं इधर पे चेक करू, आपको मिलेगा, ठीक है, आपको मिलेगा, because यह coil के साथ ही parallel connected है, but यह discharge MOSFETS के through नहीं मिल रहा है, ठीक है, देखो, distance MOSFETS का जो gate है, वो high voltage पे set है, इसका मतलब क्या है, high voltage का set है, मतलब यह P channel है, इसे off होना चाहिए, तो exactly यह off ही है, problem कर रहा है हमारा यह वाला MOSFETS, तो देखो, इधर पे, sorry, यह नहीं, यह वाला MOSFETS, वो तो 9 ground के साथ था, यह 19, इधर पे 19, और इसक gate देखो, 19, तो 19 का, इधर पे in channel है, high voltage gate पे मिल गया, तो pass करा दे रहा है, इधर से direct power आ रहा है, इधर पे, इसका gate कॉन कंट्रोल करता है, आपका BQIC, simple, आपका BQIC इसका gate कंट्रोल करता है, because BQIC, जो charging IC है, जो हम लोग बोलते charging IC, BQIC, max का IC, कोई भी हो, ISL का IC, so, उसका द charging को, कराना, battery से, तो VIN, दो तरह से pass होता है, ठीक है, actually, तीन तरह से होता है, एक होता है, क्या, AC drive से, अगर in channel का हो, 25 volt मिलेगा, इधर पे मैं अगर gate को, gate का status में दिखा हूँ, यह most probably gate है, देखो, 8.4 बन रहा है, तो यह कैसे बन रहा है, यह AC OK का signal, हमारा MOSFET, और transistor पे जाएगा, और एक होता है, वो होए, self, okay, self-bias, वो खुद से bias हो जाता है, तो यह टीन तरह से VIN pass होता है, तो इसका जो IC है, वो VIN तो properly pass करा रहा है, because AC OK, AC detect, सब कुछ proper है, but वो इसके साथ-साथ, हमारा जो high freight है, उसका जो gate drive है, उसे high करके रखा है, इसके बज़े से हमार इधर पे, हमारा जो battery connector है, इधर पे हमारा पूरा 19V आ रहा है, but not through the discharge MOSFET, इबर, आभी, मैं थोरा सा इधर पे आपको दिखा देता हू, discharge MOSFET, सभी MOSFET का status, ठीक है, कोई भी MOSFET इधर पे shorting नहीं है, देखो, shorting नहीं है, gate के साथ, नहीं है, ठीक है, ओके, यह connected था, एक से मैंने जब चेक किया था, तभी उधर पे नहीं चेक किया, फिर से आपको दिखा देता हू, so, इधर पे gate है इसका, ठीक है, तो देखो, सैमी आ रहा है, 19.5, ओके, और इधर पे 19.9 है, और इधर पे 19.5 है, तो अभी high voltage है, ऐसा ही होना चाहिए, बिकॉज अभी तो यह battery mode प के, पूरा power को distribute करेगा, यही होना चाहिए, तो यह short भी नहीं है, तो चारो pin connected है, तो इसके साथ यह, sorry, इसके साथ, यह, इसके साथ, gate के साथ, यह, कोई भी beeping नहीं है, अभी हम लोग देखेंगे, charging का, देखो, charging का भी कोई beeping नहीं है, ठीक है, और यह high fit का, देखो, high fit भी beeping नहीं है, ठीक है, हुई भी नहीं है, हम लोग देखेंगे, विन का, ठीक है, विन का भी मैंने मॉस्पेट चेंज किया है, सब कुछ किया है, मैंने, ठीक है, out of camera, because यह सब दिखाने का मतलब नहीं, because यह, जिधर से भी, जो भी technician भाई, इसे करा था, काम, उसर से थोड़ा सा गलती हो गया उनसे, उन्होंने यह मॉस्पेट को चेंज किया था, okay, because यह पहले shot हुआ था, ठीक है, इसे उन्हेंने चेंज किया, मैंने history लिया board का, उसके बाद उन्होंने यह भी चेंज किया, बट यह उन्होंने in लगा दिया था, तो इसे मैंने P किया, और यह दो मॉस् का है, और BQ जो IC है, वो यह है, इसका जो नंबर है, वो है, BQ 4, इसका नंबर क्या है था, 24747, okay, 24747, मैं इधर पर आपको दिखा देता हूं, अगर कैमेरा में visible हो जाता है, ठीक है, most probably नहीं हो सकता है, okay, हाँ, देखो, इधर पर दिख रहा है, यह, देखो, यह, ठीक है, 24747, ठीक है, यह BQ IC का नंबर है, BQ IC का जो वीन है, वो ओके है, जो एसी डिटेक्ट है, वो ओके है, एसी ओके है, वो ओके है, ठीक है, बट, जस्ट इसका जो आपका UG gate होता है, अपर गेट और लोवर गेट, okay, इसमें से अपर गेट वाला जो है, उसे हाई रखा है, यह IC ने, तो यह गलत है, तो हम लोग मैंने, इसका मैंने पास IC नहीं था, इसलिए मैंने इसका IC order किया था, आज ही मुझे right now मिला है, तो अभी मैं इथर पे बहुत सरा IC मैंने order किया था, ठीक है, आपको भी दिखा देता हूँ, तो यह है G5193, यह हमारा R33 motherboard के 1.8 volt बनाता है, यह 5911 NPC का IC है, यह GFX बनाता है R33 को, विकोज इसके बाद R33 का board में हमें काम करना है, यह R33 का code IC है, 6132B, और इसके बाद यह है हमारा IC, 42747, यह BQIC, इसके बाद मैंने order किया, यह हमारा TPS का normal 51125, common IC, और यह हमारा 110 का motherboard में जिए code बदलना है, उसका, ठीक है, 59859, ठीक है, सब कुछ की दर से आया, आपको मालूम है, रिफिक्स, अब ही हम लोग, just हमारा जो, नीडेड है, IC, उसे मैं निकाल लूँगा, ठीक है, उसके उपर भी वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, जो R33 है, वो भी मैं देखूँगा, वो अगर successful हो जाता है, तो वो भी upload करूँगा, विकाज उसका थोड़ा सा doubt है, उसका CPU पे, मुझे, ठीक है, बट, IC मैंने आम मंगवा लिया, विकाज, मुझे तो देखना ही है, customer ने चाहता है, उसे मैं repair कर दूँ, ठीक है, तो मैं रिक्स लेना ही परेगा, इसमें भी हम लोग ले रहे है, ठीक है, कोई बात नहीं, विकाज ऐसे नहीं काम करना होगा, तो ऐसे ही होगा, ठीक है, तो देख सकते हूँ, मैंने दो मंग हुआ है, एक लगाएंगे, एक रखेंगे हमारे पास, ठीक है, तो scrap खरीदने से सब कुछ नहीं मिलता है, मैंने 20p scrap order दिया था, मिल भी गया, बट यह IC नहीं मिला, ठीक है, तो ऐसा होता है, विकाज, यह IC बहुत ही uncommon है, ठीक है, और इफिस का IC always अच्छा होता है, यह तो guarantee है हमारा, ठीक है, उनके पास से मैं बहुत दिनों से dealing कर रहा हूँ, ठीक है, तो यह हमारा IC मिल गया, ठीक है, एक्जेकली सेम IC भजया है, उन्होंने, परफेक्ली, फाइन, ओके, फोकस कर ले भई, तो यह आपका देख सकते हो, 24747, परफेक्ट IC है, और हम लोग इस IC को भ इसат लगीगा काम करने के लिए, आप लोग थोरा उपर से देख सकते हो, और मैं थोरा इसी आपको zoom भी करा सकता हूँ, ठीक है, अब अब को zoom करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, अब इतनी कर आँने, प्रपन ठीक है, ठीक है, थोरा पिक्चर वार्टी, थोरा तो हो खासी हुआ है थोड़ा सा कोल्ड लग गया फीवर आया था थोड़ा सा सो थोड़ा सा मेरा तबीयत अच्छा नहीं है ठीक है बट काम तो करना परेगा भाई बहुत सारा काम पेंटिंग होके परा है चलो आइसे रिप्लेस कर लेते हैं ठीक है मुझे तो लगता है यह अच्छा का ही प्राब्लम ठीक है जितना अंडर्स्टान की आइस बोड को मुझे लगते हैं यह बिक्व आईसी का ही प्राब्लम है तो आईसी रिप्लेस ख़लने से हमारा प्राब्लम शॉल्फ नहीं है थीक है तो मैंने इसी उतार दिया अब नया इ इसे भी लगा नहीं है थोड़ा सा इधर एक रेजिस्टर खिसका है इसे थोड़ा से ही चल लेते हैं लख तो गया है बढ़ हमें और नया आइसी है तो थोड़ा सा फ्लाक्स देके थोड़ा सा प्रॉपल लिए चलाओगा ठीक है बिकोज नहीं तो बहुत सा रपीन क्या होता प्रॉपल नहीं लगेगा तो काम नहीं बनेगा इसे फ्लोट करना जाहिए चलाओगा इसे फ्लोट कर गया ठीक है अभी पोजिशन पे यह आ गया फ्रिट से फ्लक्स मैं देऊंगा ठीक है फ्लक्स से कंजूसी नहीं बार बार बताता हूं कंजूसी फ्लक्स में नहीं करना है ज्यादा भी नहीं लेना है अभी थोड़ा सा में प्रिश्याद दोंगा इस लिए आए से प्रॉपल ले बैठ जाएगा उसके बाद हम लोग नाइव विट यूज करेंगे इसे फ्रॉपर पोजिशन पे लेगे ठीक है यह हो गया यह आ two hundred degree three 90 ऐशा परफेक्क्त टेमपरीचव ठीक है फुरा सा फ्रिपेर होने देते हैं हो गया ख़ित देते हैं हां अभी इसे फोकस है भई फोकस हां फोकस है तो अभी इसे फ्रॉड़ा सामय था है कि आपाम अगर कोई पी नहीं लग नगा लग जाना चाहिए ऐसे बनने से और उसके बाद हम लोग मैगनेशन ग्लास से भी देखेंगी लास्ट पिन में थोड़ा सा हमें सोल्डर लगाना है तो फ्लक्स और में थोड़ा सा नया सोल्डर वैल ले लूँगा तो आपको क्या लगता है यह बनना चाहिए बोड़ इसे कंडिशन पर आप क्या करते हैं मुझे जरूर कॉमेंट रहर बताना लोगाद उसे मुझे चीघ बगइर बुगाद नहीं आपको क्या मिला इधर पर इसा मिला तो आप लोग खरते हैं इसे जरूर बताना ठीक है कॉमेंड करना तो मैं आपको लोगों को पोजिशन पर लेके आता हूं ठीक है चलो अभी ओके हैं तो इधर पर मैंने आइसी लगा दिया इसी थोड़ा सा ठंडा होने देंगे उसके बा बगाने के टाइम पर आजुगा जुगा component हिल जाता है ठीक है तो सब कुछ हम लोग इधर से कंफर्म करके उसके बाद ही पावर इंजिट करेंगे और पावर भी इंजिट करने के टाइम के हम लोग low ampere से starting करेंगे ठीक है जब healthy consumption हमें मिलता रहेगा तब हम लोग high current पर जा को मैं बताना चाहते हूं आपको ऐसे एक आशी को लगाना है कैसे इसे चलाना है ठीख ठीछे विकोज आप कस्टूमर के बॉड में काम कर रहे हो रात Kud का तो नहीं है तो बॉड और है तो आपका खराब नहीं नहीं चाहिए एक दम भी इस विए मैं बता देना जाता हूं तो मेरा मेगनिफाइंग ग्लास से मैं पहले थोड़ा से इंस्पेक्ट कर लेता हूं उसके बाद आपको दिखाता हूं ठीक है यह साइट देख लेता हूं यह साइट देखने गया है प्रॉपर नहीं है यह आज भाज़े का कमेक को घिड़ा नहीं है परफेंट है मैं आपको दिखा देता हूं बै्टरी भी लगाने के ज़रूरत नहीं बन गया तो और कोई बज़े से i.C. खराब नहीं है उसका यह उसका बैड़ फयाज़ wedding मैंने इधर से निकाल दिया ठीक है तो अभी मैं इसे पावर दूँगा अभी हम लोग देख लेते हैं जो इसका हमारा जो इधर पे हाई वोल्टेज आ रहा था वो हमारा अभी क्या हो रहा है तो मैं डेल का PSID यूज करूंगा ठीक है 20 वोल्ट इंग्जेक्ट कर दिया 14 मिलि 4 आ रहा है और इधर पे 0 इसका मतलब हमारा problem solve हो गया अभी एक काम करते है बैटरी लागाते है तो यह मेरा बैटरी है ठीक है ऐसे connect होगा ठीक है तो अभी अगर देखो तो डिस्चार्ज मौस पेड ओन होना चाहिए ठीक है तो यह इधर पे देख लेता हुए नहीं इधर लिवढ़ी और पेड़ा यह आउट्पूट हो सकते है इधर पे भी कुछ नहीं आए ठीक है इधर पे कुछ नहीं आया ठीक है अब लोग इंजिक्ट करते हैं ठीक है इंजिक्ट किया इधर पे charging light गलो कर गया ठीक है कि मैं दिखा देता हूं एक सेकेंड मैं आन करता हूँ तो अभी मैं इसे ओपेन करूंगा तो बोड बंद नहीं होगा देखो और मैं कनेट करता हूँ कोई कोई स्टोडी नहीं है नाइन हंड्रेड वान पाइंट फाइंपियर कंजम्शन है ठीक है तो हो गया आपका केस कंप्लीट ठीक है और मैं फिर से एक बाद दिखा देता हूँ देखो बैटरी से भी चल रहा है प्रॉपर ली और यह कनेट कर दिया इसके बाद यह डिसी कनेट विंडोस के दिखा रहा है आपको मैं दिखाता हूँ होल्ट कर जाओ मैं फिटिंग कर लेता हूँ तो आफ्टर थोड़ी दिर बाद मैं इसे दिखा रहा हूँ आपको चीक है इधर पर देख सकते हो इसके से चार्ज हो गया है ठेक जिरो परसें था पहले ठीक है प्रॉपर चल रहा है मैं थोरा सा सीप्यू वगर्या का इन्फॉनमेशन ले रहा था कोई कोई इशू है कि नहीं कोई स्पीडिंग का पर्फेक्ट है कोई मसला नहीं है ठीक है मैं इसीन एकदम ओके है थोरा सा टाइम दे दो इधर पर सेवन परसेंट मैं करके दिखा के आपको बंद करता हूँ तो देखा इस केस में कैसा था इस कीस में आपका मॉस्पेट ओके थ ठीक है तो ऐसे ही सम टाइम हमें प्रॉब्लेम तो कॉमन मिलता है सम टाइम देखने में लगता है वो कॉमन है बट अक्चुली कॉमन नहीं है ठीक है वही ये केस था तो आशा करता हो आपको अच्छा लगे देखो 7% हो गया आशा करता हो आपको कुछ इंपोर्टेंच सीखने को मिला है अगर मिला है तो जरूर लाइक और सस्क्राइब करना और ऐसे ही इंफोर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल को सस्क्राइब करके रखो यह हमने आई सी चेंज किया ठीक है और काम बदल गया और इसमें जो प्रहले प्रॉब्ले भी था ऐसा कुछ रहा होगा बढ़ हम लोग बैस्केमें देखा चेंज कर दिया पूरा सिस्टेम रडी हो गया ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो जरूर लाइक बिचन करना ठीक है ऐसे वीडियो इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप मेरा च इन्फरमेटिक केस के साथ आपके साथ मुलाकत होती रहेंगे तब तक के लिए बाई-बाई आप अच्छे रहो खुश रहो और अब देख सकते हो यह 8 परसेंट भी हो गया है चिका बाई अ अ अ अ अ अ अ